हेलो दोस्तों, मैं हूं डी आर एक्स आशिक इलाही और आप देख रहे हैं TRUE MEDICAL, जहां आप पाते हैं दवाइयों के बारे में कंप्लीट जानकारी। आज के video में हम जानेंगे ativan 2 mg tablet के बारे में। बहुत ज़्यादा फेमस टैबलेट है, नींद के लिए जानी जाती है। तो चलिए आज के video में इस टैबलेट के बारे में सब कुछ अच्छे से जान लेते हैं, जैसे कि ativan टैबलेट किस लिए यूज़ की जाती है, किन लोगों को दे सकते हैं, कितनी उम्र तक दे सकते हैं, इस टैबलेट से कितने घंटे नींद आती है, किस चीज़ में मिलाकर इस टैबलेट को देनी होती है, ये सभी बातें आज हम इस video में क्लियर करेंगे। तो video को आप कंप्लीट ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे, ताकि इसी तरह की नॉलेजेबल video आपको सबसे पहले मिलती रहे। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। ativan 2 mg tablet Pfizer company के द्वारा बनाई जाती है और 30 टैबलेट की स्ट्रिप होती है, जिसका एम आर पी एट्टी टू रुपये होता है। एम आर पी इस पर एट्टी टू पड़ा मिलेगा, लेकिन नारकोटिक्स टैबलेट है जो आपको एम आर पी से ऊपर मिलेगी। लगभग दस रुपये के एक टैबलेट के हिसाब से ये आपको मिल जाएगी। नारकोटिक्स सभी आइटम आपको एम आर पी से ऊपर मिलेगा और इसके अंदर एक साल्ट होता है lorazepam. अब हम जानेंगे इस टैबलेट के बेनिफिट के बारे में। ativan टैबलेट बेंजोडाइजेपिन ड्रग होती है जो कि शॉर्ट टर्म एंजाइटी के ट्रीटमेंट में यूज़ की जाती है। यह एक दिमागी रोग होता है जिसमें पेशेंट को बेचैनी सी होती रहती है, उनको बहुत ज़्यादा टेंशन होती है, स्ट्रेस उनके माइंड पर बहुत ज़्यादा बना रहता है, उनके दिमाग में तरह तरह के उल्टे सीधे ख्याल आते रहते हैं, जिसकी वजह से वे बहुत ज़्यादा इरिटेट होते हैं। अचानक हाथ पैर कांपना, पसीना आना, इस तरह की कंडीशन उनमें बनी रहती है। तो इन सबको ठीक करने के लिए ativan 2 mg tablet को यूज़ किया जाता है। और टेंशन डिप्रेशन की वजह से नींद नहीं आती है, उसमें भी ये टैबलेट बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। ativan टैबलेट माइंड को रिलैक्स करती है, जिससे पेशेंट पूरी रात गहरी नींद में सो जाता है। अगर आप इस टैबलेट को किसी को खिलाते हैं तो वो बंदा पूरी रात उठ नहीं पाएगा, इतना तेज़ इस टैबलेट का रिजल्ट होता है। किसी भी पर्सन को घंटों तक सुलाने में इस टैबलेट का काफ़ी कमाल का रिजल्ट होता है। और इस टैबलेट को सर्जरी से पहले या डेंटल प्रोसीजर से पहले डॉक्टरों द्वारा पेशेंट को दिया जाता है, जिससे उन्हें बेहोश करके आराम से ट्रीटमेंट कर सके। किसी भी पर्सन को सुलाने में इस टैबलेट का काफ़ी कमाल का रिजल्ट होता है। अगर किसी को ये टैबलेट खिलाते हैं तो वो बंदा पूरी रात उठ नहीं पाएगा, पूरी रात वो बंदा गहरी नींद में सो जाएगा। और आजकल नशा करने वाले लोग इस टैबलेट को बहुत ज़्यादा यूज़ कर रहे हैं, तो मैं उनसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा आप इस टैबलेट को डॉक्टर की हेल्प से बीमारी में ही यूज़ करें, इस टैबलेट को आप गलत तरीके से ना यूज़ करें। तो ये थे इसके कुछ बेनिफिट। अब बात करते हैं डोज के बारे में।
बात अगर इस टैबलेट की डोज की करें तो एक टैबलेट रात में खाना खाने के बाद दे सकते हैं। जल्दी ही आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा। और अगर आप पूरी रात के लिए किसी को सुलाना चाहते हैं तो आप इस टैबलेट को चाय में पीस कर दें। चाय में मिक्स हो जाने पर ये टैबलेट और ज़्यादा हैवी हो जाती है। अगर आप किसी मरीज को या किसी अदर पर्सन को चाय में मिलाकर देते हैं तो वो बंदा पूरी रात उठ नहीं पाएगा। पूरी रात वो बंदा गहरी नींद में सो जाएगा। और इसका टेस्ट बिल्कुल फीका होता है, फेडेड होता है, जिससे चाय में मिलाकर कुछ भी पता नहीं लगता। और बात अगर इस टैबलेट को बाई करने की करें तो ये आपको डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब पर्चे पर ही मिलेगी। बिना डॉक्टर के पर्चे के ये टैबलेट आपको नहीं मिल पाएगी, क्योंकि ये नारकोटिक्स टैबलेट है, नशे की टैबलेट है, जो बिना परमिशन के नहीं मिलती। अब हम जान लेते हैं ativan टैबलेट के साइड इफ़ेक्ट के बारे में। कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो आपको फटीक हो सकती है, मतलब थकान हो सकती है, डिजीनेस मतलब चक्कर आ सकते हैं, बॉडी का बैलेंस बिगड़ सकता है। इस तरह के साइड इफ़ेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं, जो कि एक दो दिन में ही ठीक हो जाते हैं। अगर ये साइड इफ़ेक्ट एक दिन में ठीक नहीं होते हैं या फिर इनसे अलग कोई और साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है तो आप इस टैबलेट को लेना बंद कर दें और अपने डॉक्टर से मिले। उम्मीद करता हूँ पूरी जानकारी आपकी समझ में आ गई होगी। तो ये थी ativan 2 mg tablet से रिलेटेड कुछ जानकारी। आज के video में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नई video के साथ। video पसंद आए video को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें।